Hello everyone, welcome to AnubhaSTUDYFacts. आज हम बात कर रहे हैं गाइस July 2019 CTET Paper-1 की, जो जुलाई में पेपर कंडक्ट हुआ था CTET का 2019 का पेपर फर्स्ट है guys. Child development and pedagogy के क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं। जीन पियाजे के अनुसार बच्चे, अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे चिल्ड्रन। फर्स्ट ऑप्शन है ज्ञान को सक्रिय रूप से संरचित करते हैं, जैसे जैसे वे दुनिया में व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं तथा अन्वेषण करते हैं। प्रेक्षणात्मक अधिगम की प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए दूसरों का अवलोकन करके सीखते हैं। थर्ड ऑप्शन है को उद्दीपन अनुक्रिया संबंधों के सावधानी पूर्वक नियंत्रण के द्वारा एक विशेष तरीके से व्यवहार करने के लिए अनुबंधित किया जाता है। या फिर फोर्थ ऑप्शन है को पुरस्कार एवं दंड के सिद्धांतों का प्रयोग करके विशिष्ट तरीके से सिखाया जाता है। तो गाइज आपको याद होगा जीन पियाजे जो है वो क्या बोलते हैं कि बच्चा खुद से अपने ज्ञान का निर्माण कर सकता है, एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करता है अपनी नॉलेज को, ज्ञान को सक्रिय रूप से संरचित करता है, and they manipulate and explore the world. जैसे जैसे वो दुनिया में व्यवहार और कौशलों का प्रयोग करता है और अपने आप को एक्सप्लोर करेगा, अपना अन्वेषण करता है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope समझ आ रहा होगा गाइज, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करना। सेकंड ऑप्शन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चालक विकास की दर में व्यक्तिगत विविधताएं होती हैं, फिर भी चालक विकास का क्रम डैश से डैश तक होता है। There are individual variations in the rate of motor development, yet the sequence of motor development is dash to dash. तो गाइस अब हम थोड़ा सा समझेंगे इसको कि किस तरीके से होगा। यहाँ पर मोटर स्किल्स की बात की है, तो ये तो जो दो ऑप्शन है सिफेलोकॉडल और प्रॉक्सिमोडिस्टल, ये वाले कैंसिल हो जाएंगे। शीर्षगामी और अधोगामी ये कैंसिल इसलिए हो जाएंगे क्योंकि ये डायरेक्शन के प्रिंसिपल है और यहाँ पर बात की गई है मोटर डेवलपमेंट की, याद रखिएगा। तो सबसे पहले तो ये दोनों ऑप्शन कैसे कैंसिल हो गए। फिर हम बात करते हैं third option, gross motor development to fine motor development, स्थूल चालक विकास से सूक्ष्म चालक विकास की ओर। तो गाइस हमारा ऑप्शन यही करेक्ट है, यही सही है। अब कैसे इसको थोड़ा सा हमें समझना है। जो ग्रॉस मोटर स्किल्स होती हैं या जो स्थूल चालक विकास होता है, तो आपने देखा होगा जब बच्चा किसी भी चीज़ को अपने हाथ में होल्ड करता है, पकड़ता है, तो वो पूरा एक पूरी अपनी चारों पांचों उंगलियों और मतलब हथेली सबका यूज़ करके किसी चीज़ को पकड़ता है। लेकिन जैसे जैसे उसमें विकास होता जाता है, बड़ा होता जाता है, तो वो जैसे एक पेन को भी अगर पकड़ना है ना, तो केवल वो अपने एक अंगूठे और एक उंगली का यूज़ करके भी उस चीज़ को होल्ड कर सकता है। मतलब सबसे पहले वो ग्रॉस मोटर का यूज़ करेगा, अपनी बड़ी मसल्स का यूज़ करता है एंड फिर वो अपनी फाइन मोटर्स का यूज़ करता है। तो जो चालक विकास की दर है वो कैसी हो जाएगी? स्थूल से सूक्ष्म की ओर। याद रखिएगा, स्थूल से सूक्ष्म की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती है उसे क्या कहते हैं? The period that initiate the transition to adulthood. याद रखिएगा, मैंने आपको बताया था चाइल्डहुड से एडल्टहुड में जब हम प्रवेश करते हैं तो जो एक ट्रांजिशन पीरियड रहता है, क्या रहता है? ट्रांजिशन पीरियड रहता है, वो क्या कहलाता है? किशोर अवस्था। क्या कहलाता है? अडोलसेंस। चाइल्डहुड आपका कहाँ से कहाँ तक हो गया? लगभग आपका समझ लीजिए चाइल्डहुड है दो से दस वर्ष का, या ग्यारह भी कह सकते हैं, और डब्ल्यू एच ओ की माने तो दस से उन्नीस वर्ष होती है किशोर अवस्था। वैसे हम ग्यारह बारह वर्ष को किशोर अवस्था मानने लगते हैं, ठीक। और एडल्टहुड जो होती है वो उन्नीस बीस से स्टार्ट होती है, तो इनके बीच का जो ट्रांजिशनल पीरियड है वो अडोलसेंस कहलाता है। I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है कि हिंज को दवाई की चोरी नहीं करनी चाहिए थी, वह दवाई जो उसकी पत्नी की जान बचाने के लिए ज़रूरी थी, क्योंकि यदि ये वह ऐसा करता है तो वह पकड़ा जाएगा और उसे जेल भेज दिया जाएगा। कोलबर्ग के अनुसार वो जो बच्चा है उसकी नैतिक समझ किस अवस्था में है? तो गाइस सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि अगर आपने कोलबर्ग की थ्योरी नहीं पढ़ी है या अभी तक नहीं देखी है तो चैनल पर अपलोड है CDP full theories by AnubhaSTUDYFacts, playlist आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, देख लीजिएगा। उससे क्या एक समझ विकसित हो जाएगी कि ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछ रहा है। तो a child argues that Heinz should not steal the drug, जो उसने चोरी किया था हाइंज ने, वो उसे नहीं करना चाहिए था। क्यों उसने तो चोरी क्यों किया था? ताकि वो अपनी पत्नी की जान बचा सके। लेकिन एक बच्चा ये तर्क दे रहा है कि अगर उसने चोरी की या अगर वो चोरी करता है तो क्या होगा? ही विल बी कॉट, पकड़ा जाएगा एंड उसे जेल भेज दिया जाएगा। तो जो कोलबर्ग के अनुसार जो वो बच्चा है वो किस एज में आ रहा है?
इंस्ट्रूमेंटल पर्पस में आ रहा है तो इंस्ट्रूमेंटल पर्पस में क्या आता है, एक हाथ से लेना एक हाथ से देना, मतलब टिट फॉर टैट वाली कंडीशन आती है। फिर सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग की अगर बात आएगी तो यहाँ पे सोशल ऑर्डर कौन से मेंटेन हो रहा है कि भाई रेड लाइट क्रॉस नहीं करना है, तो ये भी कैंसिल हो गया। पनिशमेंट एंड ओबीडियंस ये हो सकता है। यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल तो जब होता है जब एक व्यक्ति अपनी जान की परवाह किए बिना पूरे एक समुदाय की जान बचा लेता है। तो गाइस देखिए, पनिशमेंट के डर से, पनिशमेंट दंड एवं आज्ञा पालन जो अभिविन्यास है, इसकी वजह से वो बच्चा कह रहा है कि अगर वो चोरी करेगा तो उसको जेल भेज दिया जाएगा, उसको पुलिस पकड़कर ले जाएगी। ठीक, तो याद रखिएगा तीन लेवल है, सिक्स स्टेजेस हैं। मैंने अपनी कई बार हमने जो एमसीक्यूज वाली एक सीरीज चलाई है उसमें भी मैंने डिस्कस कर रखा है ये इन चीज़ों को, और भी जो मैंने प्रीवियस ईयर्स के नाम से MPTET PREVIOUS YEAR और CTET PREVIOUS YEAR के नाम से जो प्लेलिस्ट बनाई है उसमें भी कई बार डिस्कस किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिएगा। तो हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। मौखिक संवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं उन्हें लेव वाइगोत्स्की ने कहा, क्या कहा? तो Lev Vygotsky refers the verbal dialogues that children have with themselves, जो खुद से करते हैं, मौखिक संवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं उनको क्या कहा? तो सबसे पहली बात आती है ईगोसेंट्रिक स्पीच की बात किसने करी? पियाजे ने, ये कैंसिल हो गया। फिर है उसके बाद प्राइवेट स्पीच, अभी देखते हैं। भ्रांता स्पीच, इस तरीके की कोई स्पीच ही नहीं होती। प्रॉब्लमेटिक स्पीच, ये भी कैंसिल, तो ये दोनों ऑप्शन कैंसिल। एक होती है साइलेंट स्पीच की भी बात की है इन्होंने, मतलब बच्चा मन में बोल जाएगा, किसी को बाहर पता नहीं चलेगा। प्राइवेट स्पीच खुद से बोल रहा है, लोगों को सुनाई भी आएगा, तो प्राइवेट स्पीच हमारा सही आंसर हो जाएगा। I hope clear हो गया होगा। क्या होगा? व्यक्तिगत वार्ता, प्राइवेट स्पीच हमारा आंसर हो जाएगा। ये बायलिंगुअल इसलिए आप लोगों के लिए गाइस, क्योंकि इससे क्या आप लोगों को समझ आ जाएगा कि भाई हिंदी इंग्लिश मीडियम में थोड़ा सा लोगों को रहता है कि इंग्लिश ही इंग्लिश पढ़ाओ या हिंदी हिंदी पढ़ाओ, तो भले ही थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगे, लेकिन हम दोनों लैंग्वेजेस को लेकर चलेंगे ताकि दोनों मीडियम स्टूडेंट्स को हेल्प मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, क्योंकि इससे एक बहुत ज़्यादा मोटिवेशन फील होता है कि हाँ आप लोगों को मेरा जो एफर्ट है या जो मेरा एक्सप्लेनेशन है वो अच्छा लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। खिलौने, पहनावे की वस्तुएं, घरेलू सामग्रियां, व्यवसायों एवं रंगों को विशिष्ट लिंग के साथ संबंधित करना। विशिष्ट लिंग के साथ संबंधित करना क्या है? According to Toys, articles of clothing, household items, occupations and colours with specific sex is a demonstration of gender विकसित पहचान। ऐसा नहीं है कि इसमें आप विकसित कर रहे हैं किसी चीज को। जेंडर रूढ़िवादिता, ये ठीक लग रहा है। जेंडर सिद्धांत, जेंडर प्रासंगिकता। तो गाइस जेंडर स्टीरियोटाइप के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था। जेंडर स्टीरियोटाइप क्या होता है, जो रूढ़िबद्धता चली आ रही है। जैसे खिलौने में आपने देखा होगा छोटे में किचन सेट बहुत खेलते थे, किचन किचन घर घर बहुत खेलते थे, तो वो केवल लड़कियां ही खेलेंगी, वो जो खेल है ना वो लड़कियों के लिए बने, लड़के नहीं खेलेंगे। पहनावे की वस्तुएं, भाई बॉयज़ जो हैं उनका पहनावा अलग है, गर्ल्स का पहनावा अलग है। घरेलू सामग्रियां, व्यवसाय, व्यवसाय में भी जैसे लड़कियां क्या है कि भाई टीचर बोलते हैं, मतलब ऐसा मोस्टली देखा जाता है कि टीचर की जॉब सबसे सेफ है फॉर गर्ल्स, और भाई और ज़्यादा इतना सेफ नहीं है कि नाइट ड्यूटीज़ कर रहे हैं। इस तरीके से रूढ़िबद्धता बना दी गई है, जो कि हमें कोशिश करनी है कि इन चीज़ों को हम ब्रेक कर सकें। ऐसा नहीं है कि केवल लड़कियां घर के ही काम करें, बॉयज़ भी घर के काम में हेल्प कर सकते हैं। गर्ल्स ऐसा नहीं कि केवल घर में ही रहकर काम करेंगी, बाहर जाकर भी काम कर सकती हैं। केवल टीचर ही नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे ऑक्यूपेशंस हैं, मतलब ऑलमोस्ट जो बॉयज़ कर सकते हैं वो भी गर्ल्स कर सकती हैं, जो गर्ल्स कर सकती हैं वो भी बॉयज़ कर सकते हैं। इस तरीके से ये जो स्टीरियोटिपिकल चीज़ें हैं जो बहुत सालों से चली आ रही हैं, उनको धीरे धीरे ब्रेक करना है। तो एक जेंडर बायस होता है। जेंडर बायस क्या होता है, किसी एक पक्ष की तरफ झुकाव जो होता है वो जेंडर बायस कहलाता है। तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, जेंडर स्टीरियोटाइप एक अलग चीज़ है और बायसनेस अलग चीज़ है। I hope अब आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा बायस और स्टीरियोटाइप में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में एक बच्ची अपने साथ जो अनुभव लाती है, मतलब in an elementary classroom. Elementary classroom क्या होता है, एट्थ तक जो मतलब जो मिडिल स्कूल होते हैं, प्राइमरी होता है आपका फर्स्ट टू फिफ्थ होता है, एलिमेंट्री सिक्स टू एट्थ कहलाता है। इट इज़ इम्पॉर्टेंट, वो क्या लाती है अपने साथ, किस तरीके से एक्सपीरियंस ला रही है, वो समझना ज़रूरी है। उन्हें अस्वीकार करना ऐसा नहीं है, वो कुछ ना कुछ तो ला रही है अपने साथ, तो ऐसा नहीं है कि आप उसे डिनाई कर दें, कैंसिल हो गया, उपेक्षा कर दें, नेग्लेक्ट कर दें, ऐसा नहीं है। उन पर ध्यान नहीं दें, ऐसा नहीं है। आप उन्हें शामिल कर उनका संचय करें, उनको अपने में शामिल करें, उस चीज़ को समझें कि वो अपने साथ क्या-क्या एक्सपीरियंस ला रही है, किस तरीके से वो चीज़ों को हैंडल कर रही है, ये सब चीज़ें समझना चाहिए, बिल्ड ऑन। ठीक, आई होप समझ आ गया होगा, क्योंकि तीनों ऑप्शन हमें वैसे भी यहाँ पर अगर आपको नहीं भी आ रहा है तो तीनों ऑप्शन बिल्कुल निगेटिव थे, तो हमें इनको कैंसिल कर देना था और जो एक पॉजिटिव ऑप्शन जा रहा है उसे हम टिक कर सकते हैं। पेडागॉजी में गाइस क्या होता है, बेसिकली आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानने की कोशिश की जाती है कि अगर आप टीचर बन रहे हैं, क्योंकि CTET का पेपर इसको क्लियर करने के बाद आप K V S, N V S, D triple S B जैसे टीचिंग एग्जाम्स के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, तो जो एग्जामिनर है वो चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहा है कि बच्चे का जो माइंडसेट है वो किस प्रकार है एज अ टीचर। ठीक, फिर है टीचर शुड, शिक्षक को चाहिए क्या कि वह शिक्षार्थियों के बीच तुलना करे। ऐसा नहीं है कि आप टीचर्स हैं, आप टीचर हैं तो आप बच्चों के बीच में तुलना करेंगे, कंपैरिजन करेंगे। विशेष संस्कृति समुदाय के बच्चों को बढ़ावा दें, ऐसा नहीं है कि आप उन बच्चों को प्रमोट करेंगे जो कि एक सर्टेन कल्चर लेकर आए हैं, तो ये कैंसिल हो गया। फिर है वह विद्यार्थियों के बीच सांस्कृतिक विभिन्नता और विविधता की अनदेखी करें, तो गाइस भिन्नताएं तो सब में है, डाइवर्सिटी सब में है, वेरिएशन सब में है, तो ऐसा नहीं है कि आप उन चीज़ को हटा दें, इग्नोर कर दें, क्योंकि हर व्यक्ति में इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, सबकी संस्कृति कल्चर सबका अलग होता है, तो ऐसा नहीं है कि आप उसे अवॉइड करें, ये कैंसिल हो गया। फोर्थ ऑप्शन की तरफ चलते हैं, communicate that she respects and values all cultures in classroom. ये संप्रेषित करें कि कक्षा कक्ष में सभी संस्कृतियों का सम्मान करती है एवं महत्व देती है। मतलब एज अ टीचर आपको ये ध्यान रखना है कि सभी संस्कृतियों का सम्मान करें और इक्वल इम्पोर्टेंस दें, क्योंकि डाइवर्सिटीज़ क्या है, हमारे वैसे भी इंडिया में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, सबके अपने अपने अलग कल्चर हैं, अलग अलग कास्ट है, तो उसके बावजूद भी अगर एकता रहे, यूनिटी रहे तो बहुत अच्छी बात रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, which of the following construct does right to education act, जिसे हम क्या बोलते हैं राइट टू एजुकेशन एक्ट को, आरटीई एक्ट, ठीक। निम्नलिखित संरचनाओं में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम किसकी वकालत करता है? हमारे ऑप्शंस हैं एकीकृत, समावेशी, पृथक्करण और मुख्य धारा। तो देखिए गाइज यहाँ पर दो ऑप्शन तो बिल्कुल ऐसे दिख रहे हैं जो हमें देखते साथ हम कैंसिल कर सकते हैं, सेग्रीगेट और मेन स्ट्रीमिंग। कभी ऐसा नहीं होगा कि आप बच्चों को सेग्रीगेट कर दें और मतलब पृथक कर दें, अलग थलग कर दें। अब है इंटीग्रेटेड एजुकेशन, तब हमारा ऑप्शन हो सकता था जब इंक्लूसिव एजुकेशन ऑप्शन में नहीं होता, लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन जब दिया है तो हम एकीकृत शिक्षा की तरफ क्यों जाएं। देखिए फिर भी मैं एक बार आपको डिफरेंस बता देती हूँ इंक्लूसिव एजुकेशन और इंटीग्रेटेड एजुकेशन में अंतर क्या होता है और ये हमारा आंसर क्यों है। क्या होता है, समावे इन सबसे पहले हम इंटीग्रेटेड एजुकेशन समझ लेते हैं। इंटीग्रेटेड एजुकेशन में क्या होता है, सारे बच्चों को एडमिशन तो दे देंगे, भले ही कोई दिव्यांग हो या नॉर्मल बच्चा हो, गिफ्टेड बच्चा हो, उसको आप एडमिशन तो दे देंगे, but according to their needs. भाई गिफ्टेड बच्चे की एनरिचमेंट प्रोग्राम्स उसकी नीड होती है, थोड़ा सा हायर लेवल आप करें, हॉट्स उसके लिए विकसित करें जिसे हम हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल बोलते हैं, वो सब चीज़ें एक गिफ्टेड बच्चे के लिए। लेकिन एक नॉर्मल बच्चे के लिए भी नॉर्मल क्लासेस होती हैं, बट जो दिव्यांग बच्चा है, विजुअल इम्पेयर्ड है, या फिर बोलने में प्रॉब्लम है, या फिर समझने में सुनने में प्रॉब्लम है, देखने में प्रॉब्लम है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आप उसके लिए कोई भी प्रावधान नहीं कर रहे हैं। मतलब जैसे किसी को देखने में प्रॉब्लम है तो ऐसा नहीं कि अगर देखने में प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए भाई सीडी, जो ऑडियोबल सीडी होती हैं जिसे हम सुन सकते हैं चीज़ों को, वो ब्रेल स्क्रिप्ट, ब्रेल लिपि हो गया, उनको यूज़ कर रहे हैं। या किसी को देखने में प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी आप ऐसा कर सकते हैं कि भाई ब्रेल स्क्रिप्ट का यूज़ करें, देखने में प्रॉब्लम है। जिसको सुनने में प्रॉब्लम है उसके लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि उसको प्रोजेक्टर्स दिखाएं, है ना, और उसको क्लास में आगे बिठाएं ताकि उसको थोड़ा सा आप लाउड बोलें और चीज़ों को वो सुन सके, समझने की कोशिश कर सके। तो इंटीग्रेटेड क्या होता है, बस एडमिशन दे देना है और बाकी बात बच्चों के हिसाब से आप कुछ भी चेंजेस नहीं ला रहे हैं अपने टीचिंग मटेरियल्स में। लेकिन जो समावेशी शिक्षा है, आरटी जो एक्ट आया 2019 में, जिसे अप्लाई किया गया फर्स्ट अप्रैल 2010 से, तो उसमें क्या है, समावेशी शिक्षा के साथ साथ ये बात कही गई है कि यहाँ पर सारे बच्चों को आप क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू their need आप उनको फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। डैश ये विचारधारा है कि सभी बच्चों को एक नियमित विद्यालय व्यवस्था में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। तो देखिए गाइज, मैंने अभी इतना लंबा आपको लेक्चर दिया इस चीज़ पर, समझाया, I hope आप समझ आ गया होगा, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। Dash is the philosophy that all children have a right to get equal educational in regular school system. तो क्या होगा, स्कूल रेगुलर मतलब जो सिस्टम है वो तो रेगुलर है, बट वहाँ पर सभी बच्चों की नीड्स को कंप्लीट किया जाता है समावेशी शिक्षा में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ क के बच्चों को स्तंभ ख में उनकी प्राथमिक विशेषताओं के सही मिलान में प्रस्तुत करता है? तो गाइस थोड़ा सा हम इसको ध्यान से देखेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है। प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली क्या होगा, मूल समाधानों के बारे में सोच सकेगा, शीघ्रता से एवं स्वतंत्र रूप से सीखने की क्षमताएं होंगी। तो जो गिफ्टेड बच्चा है वो क्या करेगा, जो गिफ्टेड बच्चा है उसका क्या होगा, वो चीज़ों को शीघ्रता से और स्वतंत्र रूप से सीखेगा। तो फर्स्ट का डी हो गया। अब हम देखते हैं हमारे ऑप्शन में फर्स्ट का डी तीन ऑप्शन में है, इसका मतलब हम एक ऑप्शन को कैंसिल कर लेते हैं। ठीक, सेकंड इसकी तरफ चलते हैं। अधिगम अशक्तता, लर्निंग डिसेबल है, मतलब अब उसको क्या प्रॉब्लम है, डर, लर्निंग डिसेबल में धारा प्रवाह पढ़ने में कमी, मतलब उसको प्रॉब्लम है, लर्निंग डिसेबल है, तो वो चीज़ों को बिल्कुल फ्लुएंटली नहीं पढ़ सकता। तो अब हम देखेंगे कि सेकंड का ए ऑप्शन कहाँ पर है। सेकंड का ए ऑप्शन हमें देखिए, फोर्थ वाला तो हमारा पहले ही कैंसिल हो गया था, अब सेकंड का ए ये दिख गया है, अब हम फिर भी और ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। फिर हम देखते हैं सृजनात्मक मतलब मूल समाधानों के बारे में सोच सकेगा, तो थर्ड का बी होना चाहिए। थर्ड का बी कहाँ है? थर्ड का बी हमारे भाई सेकंड ऑप्शन में है और फर्स्ट में तो हमने तो देख लिया ना कि जो हमारा यहाँ ये जो ए है वो केवल एक ऑप्शन में है, तो हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर भी हम चीज़ों को समझने के लिए फोर्थ ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। अवधान में कमी हो रही है मतलब क्या है कि वो आसानी से विचलित होने की उसकी आदत है, मतलब फोर्थ का सी हो गया। तो गाइज हमारा इस तरीके से सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। बच्चे प्रभावी रूप से सीखते हैं कब? जब शिक्षक कक्षा में होने वाली सभी घटनाओं व बच्चों को पूर्ण रूप से नियंत्रित करे। तो अगर बच्चा अंडर कंट्रोल हो जाएगा टीचर के तो कैसे कोई चीज़ सीख पाएगा? कैंसिल हो गया ये। पाठ्यक्रम में दिए गए तथ्यों को याद, भाई मेमोराइजेशन, ये मैं हर बार आपको बोलती हूँ, मेमोराइजेशन कभी भी किसी चीज़ का हल नहीं होता कि भाई रोट लर्निंग, रट्टाफिकेशन, मेमोराइजेशन कर लिया और जो टीचर ने जैसा पढ़ाया है एज it is revise कर दिया, ये नहीं होगा। वे श्याम पट पर, श्याम पट पर अध्यापक के द्वारा लिखे गए उत्तरों की नकल करें तो उससे क्या बच्चे प्रभावी रूप से सीख जाएंगे? तो ये ऑप्शन भी कैंसिल हो गया। फोर्थ ऑप्शन की तरफ बढ़ जाते हैं हम। वे विभिन्न गतिविधियों एवं कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। बिल्कुल सही बात है कि जब बच्चा एक्टिव पार्टिसिपेट करता है चीज़ों में, विभिन्न गतिविधियों एवं कार्यों में भाग लेता है, चीज़ों को सीखता समझता है, ये बहुत बड़ी आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए। सेकंड ऑप्शन है पूछने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए, पूछने की अनुमति ही नहीं देनी चाहिए या पूछने से रोकना चाहिए। तो देखो गाइस तीनों ऑप्शन हमें कितने नेगेटिव दिख रहे हैं, तीनों ऑप्शंस जो हैं वो भयंकर वाले नेगेटिव हैं, तो इनको तो हम बिल्कुल देखते साथ ही क्रॉस कैंसिल कर देंगे। हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि भाई पूछने के लिए प्रेरित करो। और मैं भी आपको बोलती हूँ कि अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है जब आप पूछेंगे और फिर कहीं भी अगर आपको डाउट है, मतलब आपने सेशन को कहीं ना कहीं अच्छे से देखा है और समझने की कोशिश की है, और मैं कोशिश भी ये करती हूँ कि आपको एक बार में मैं इतने अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ कि आपका कोई डाउट ना रहे, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो पूछने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक मुख्य प्रक्रिया नहीं है? देखिए गाइज नहीं है, थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए, नहीं जहां पर भी आ जाता है। और ये भी थोड़ा सा ना ये आपको अंडरलाइन करके देते हैं कि भाई देखो नॉट लिखा है, नॉट, जिसके द्वारा सार्थक अधिगम घट, घटित होता है। मेमोराइजेशन एंड रिकॉल, इसके थ्रू देखिए जहां कहीं भी निगेटिव होगा ना, या फिर नहीं, not, accept, least, इस तरीके से होंगे, मतलब अब हम किसी निगेटिव ऑप्शन की तरफ जाएंगे, ठीक। फिर है पुनरावृत्ति और अभ्यास, निर्देश एवं संचालन, अन्वेषण और पारस्परिक प्रक्रिया। तो ये तो अच्छा है, एक्सप्लोर कर रहा है बच्चा, निर्देश, इंस्ट्रक्शन, रिपीटेशन थोड़ा सा ऐसा हो सकता है, लेकिन अभ्यास दे दिया है तो भाई अभ्यास प्रैक्टिस तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन देखो मेमोराइजेशन एंड रिकॉल, मैं हमेशा कहती हूँ मेमोराइजेशन, रिकॉल, रट्टाफिकेशन, रटने वाली चीज जहां पर भी आ जाए उसको हम कैंसिल करते हैं अगर हमसे नहीं पूछा होता, नहीं ऑप्शन में नहीं होता ना तब, लेकिन हमसे ऑप्शन में हमें नॉट पूछा है, मतलब हमें किसी निगेटिव ऑप्शन की तरफ जाना है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, जब शिक्षक को विद्यार्थी एवं उनकी योग्यताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास होता है, जब शिक्षक को विद्यार्थियों एवं उनकी योग्यताओं के बारे में, when teachers have positive belief about students and their abilities, the students, जो उनकी एबिलिटी है, तो तब क्या होगा, विद्यार्थी सीखने के लिए उत्सुक एवं प्रेरित होगा। ये तो बहुत अच्छी बात दिख रही है कि जो ब-, विद्यार्थी है वो क्या है, ईगर होगा एंड मोटिवेट होगा चीज़ों को सीखने के लिए। और ऑप्शंस देख लेते हैं, निश्चिंत हो जाते हैं और सीखने के लिए किसी भी प्रकार का प्रयास नहीं करते। ऐसा नहीं है कि अगर आप बच्चों में फेथ दिखाते हैं, बच्चों को मोटिवेशन फील कराते हैं, तो बच्चा तो और ज़्यादा मोटिवेट होगा। ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल, अम, ऐसा कि बस सर ने मुझसे बोल दिया कि भाई तू तो पढ़ने में अच्छा है और तू ऐसा कर लेता है, तो वो एफर्ट ही डालना बंद कर देगा। ऐसा होना भी नहीं चाहिए। अगर कोई आपको मोटिवेट कर रहा है, आपको प्रेज कर रहा है किसी चीज़ के लिए, तो आपको और ज़्यादा मोटिवेटेड फील करके उत्सुक एवं, अ, चीज़ों को करने की कोशिश करनी चाहिए। उत्साह भंग हो जाता है, ऐसा नहीं है, किसी भी रूप से प्रभावित नहीं होते तो कैंसिल हो जाएगा। हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है। समझने सीखने के लिए बच्चे उत्प्रेरित होते हैं, उत्सुक होते हैं, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 15 क्वेश्चन को हम अपने नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। वीडियो कैसी लगी गाइज लाइक करके बताइएगा। जितने ज़्यादा लाइक आएंगे उतना ज़्यादा मुझे मोटिवेशन फील होता है कि मेरा एक्सप्लेनेशन जो था वो ठीक रहा, आपको अच्छे से समझ आया। प्रीवियस ईयर्स पेपर लगाने का केवल मेरा इतना मोटिव है कि आप लोगों को पूरा एक पॉइंट ऑफ व्यू पता चल जाए एग्जामिनर का कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, रिपीटेटिव क्वेश्चंस रहते हैं, कई बार रिपीट किए जाते हैं, और जो उनकी लैंग्वेज है वो थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं ट्विस्ट करके एज it is आपको कहीं बहुत सारे एग्जाम्स में देखने को मिल जाएगा।
और जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं, आपके फैमिली मेम्बर्स में भी अगर कोई लोग CTET टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप उनको शेयर करें, फ्रेंड्स को शेयर करें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आपको मिल सके, उनका नोटिफिकेशंस मिल सके। So thanks for watching this video.